हेलो स्टूडेंट्स, मैं आज आप लोग को जो you can say Sublime text editor जो mobile app है उसमें मैं कैसे रन करना है, कैसे कोड एग्जीक्यूट करना है वो मैं बताने वाला हूँ। ठीक है, सबसे पहले तो आप students what you have to do is first of all you have to search for Sublime text editor. ठीक है, उसको यहाँ पे इंस्टॉल का ऑप्शन आएगा, फिर आपको इंस्टॉल कर देना है। मैंने यहाँ पे ऑलरेडी इंस्टॉल कर दिया था, इसके लिए मैं यहाँ पे डायरेक्ट ओपन करूँगा। ठीक है, सो ओपन करने के बाद यहाँ पे एक न्यू ऐसा एक ये आपको आपने देखा होगा यहाँ पे क्रॉस थ्री लाइंस है, यहाँ पे इसको क्लिक करना है आपको। एंड इसमें अगर कोई एग्जिस्टिंग फाइल ऑलरेडी रहेगा तो उसमें एग्जिस्ट करो, या फिर फॉन्ट साइज़ चेंज करना है आपको, फॉन्ट साइज़ भी आप लोग चेंज कर सकते हैं आपके आई स्ट्रेन के हिसाब से। ठीक है, देन थीम वगैरह वो रहने दो वैसे ही। ठीक है, देन यू कैन से यहाँ पे जाएंगे आप न्यू फाइल में। ठीक है, न्यू फाइल में जाके जो भी आपका यू कैन से टॉपिक है, सपोज़ एक कोड फाइल यहाँ पे मैं टाइप कर रहा हूँ। ठीक है, be with this video till end and try to subscribe the channel, like the video and share it with your friends students, those who are not getting to how to upload, uh, download the app uh, and uh, run the HTML files in mobile apps. Okay, so यहाँ पे देखो मैं यहाँ पे हेड कर दे रहा हूँ, देन यहाँ पे एंटर करके I will make the browser title as uh, uh, skill practicals like. Okay, ये कमेंट्स थे बहुत सारे कि बच्चों को जम नहीं रहा था कि uh, कैसे हम लोग uh, आपका ये जो एच टी एम एल का जो फाइल्स है, मतलब uh, जिसके पास कंप्यूटर्स नहीं है वो कैसे एक्सेस करेगा करके, तो उसके लिए मैं यहाँ पे for those students I am making the video over here. So अभी मैं क्या करूँगा, यहाँ पे टाइटल क्लोज़ कर दूँगा। ठीक है, क्लोज़ कर दिया। नाउ uh, अगर मैं एक सैम्पल बताऊँ आपको कि फ़ाइन, uh, तो यहाँ पे सैम्पल बता देता हूँ आपको कि कैसे इसको करना है। अगर एक सी एस एस आप लोगे तो सबसे पहला तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे बॉडी ले लूँगा। ठीक है, पहले तो हेड क्लोज़ कर दूँगा मैं। ठीक है, हेड सेक्शन क्लोज़ कर दूँगा मैं यहाँ पे। Then I will you can say start the body tag. ठीक है, तो बॉडी टैग है, फिर बाद में यू कैन से यहाँ पे बॉडी क्लोज़ कर देता हूँ मैं। ठीक है, सो यहाँ पे क्लोज़ किया मैंने बॉडी। देन एच टी एम एल भी क्लोज़ कर देता हूँ, बिकॉज जो क्लोजिंग का पार्ट है जैसे मैं बताते रहता हूँ आप लोग को, वो आपको करते रहना है। ठीक है, तो इतना कर दिया हम लोगों ने। अभी यहाँ पे क्या करूँगा मैं, सपोज़ बॉडी का you can say background colour जो है B G colour you can say, मैं एक दूसरा बड़ा प्रोग्राम भी आपको रन करके बताने वाला हूँ। ठीक है, जिसमें C S S I D selector है, पहले ये तो देख लेते हैं हम लोग। Is equal to you can say डबल कोट्स में इट्स ग्रीन, ठीक है। तो ये यहाँ पे ग्रीन हो गया। देन व्हाट एल्स, फिर कुछ भी एक हेलो वर्ल्ड करके कर दूंगा मैं, हेलो वर्ल्ड वेब डिज़ाइन, ठीक है, बस इतना कर दूंगा मैं। फिर यहाँ पे क्लोज़ कर दिया, ओके। और देखते हैं हम लोग इसको रन करके। इसको मैं क्या करूँगा, एच वन में डाल देता हूँ, ठीक है। इसको मैं क्या करता हूँ, एच वन में डाल देता हूँ, एच वन टैग में, ठीक है। Then will close this tag also, right. तो ये हो गया अपना, ठीक है। फिर ऐसे ही आपको सी एस एस स्टाइल से भी आप सेलेक्ट करके भी कर सकते हो, ठीक है ना। तो अभी यहाँ पे मैं इसको सेव एज कर दूंगा, सेव एज। देन यहाँ पे आ, देखो आ, मैं एक हेलो डेमो या कुछ भी hello dot H T M L करके सेव कर देता हूँ, ठीक है। Dot H T M L save हो गया। अब यहाँ पे राइट क्लिक करके देखो, यहाँ पे जो view it on the web उसमें जाना है। उसमें चॉइस पूछेगा आपका, ब्रेव करके एक browser app है, आप वो भी इंस्टॉल कर सकते हैं या दूसरा भी ले सकते हो। तो देखो यहाँ पे मैं टाइप कर देता हूँ आपको, ठीक है, वो करो या फिर आप दूसरा भी कर सकते हो, ठीक है। जो भी क्रोम है तो क्रोम भी करो, चलो क्रोम ले लेते हैं हम लोग, ठीक है। पर देखो क्रोम में ये एक्सेस नहीं दे रहा है, ठीक है। तो आपको क्या करेंगे आप लोग, ये जो ब्रेव ऐप है, you can install this Brave app, ठीक है। ब्रेव ऐप आप कर सकते हो यहाँ पे, या करके आप इंस्टॉल करो, ठीक है। सो ये करने के बाद यू कैन से आपका फिर जो आउटपुट है वो दिखने लगेगा, क्योंकि जो कमेंट्स थे थोड़े कि आ, सर नहीं दिख रहे करके, तो आपका सेटिंग्स के हिसाब से रहता है, ठीक है। तो आप ब्रेव ऐप में ओपन करेंगे हम लोग, तो यहाँ पे नॉट नाउ, देखो यहाँ पे आपका आउटपुट आ गया, हेलो वर्ल्ड वेब डिज़ाइन करके, ठीक है। फिर एक, एक और है जो कि मैं यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। विल डू वन थिंग, यहाँ पे जाऊँगा मैं एंड न्यू में जाऊँगा फिर से, ठीक है। और यहाँ पे एक मैंने पेस्ट करके मेमोरी में रखा हुआ है, तो ये वाला जो हम लोग का एस ओ पी फोर है ना, देखो यहाँ पे मैंने स्टाइल्स भी लिया हुआ है, देखो कैसे स्टाइल लिया हुआ है, ठीक है ना। देखो स्टाइल में कैसा बॉडी बैकग्राउंड लिया हुआ है, देखो यहाँ पे ये बॉडी बैकग्राउंड है, फिर ये नैव है आपका क्लोज हो गया, फिर नैव यहाँ पे ओपन हो रहा है फिर से, ठीक है, ओके। तो ये ऐसा वाला है पूरा, तो देखो ये जो था, ठीक है, यही है आपका, ऐसे ही कोडिंग था हम हम लोगों का, ठीक है। बॉडी बैकग्राउंड, फिर ये बैकग्राउंड कलर, ठीक है ना। आ, तो स्टूडेंट्स को कमेंट्स आ रहा था कि वो एक्सेस नहीं हो रहा है करके, ऐसा कुछ नहीं है, जैसा है आप वैसा लिखिए। फिर यहाँ पे ए का भी वैसे ही रहेगा, ठीक है, सब वैसे ही रहने वाला है आपका, ठीक है। फिर आप लोग क्या कर दोगे इसको, you will save it out as save as, ठीक है, आपका सपोज एस ओ पी फोर फाइव जो भी है डॉट एच टी एम एल करोगे आप लोग, then you will save it off and will view it on the web again over here. नहीं, ठीक है, तो आपको किसमें करना है, you can take it as Brave app, ठीक है। तो देखो यहाँ पे ये वाला आउटपुट आ गया जो हम लोग का था पहले से, ठीक है स्टूडेंट्स। तो ऐसा है, तो आउटपुट नहीं आता तो ब्राउज़र्स का कुछ रिस्ट्रिक्शंस होता है, तो आप दूसरा फायरफॉक्स ब्राउज़र लो या जो भी है, मैंने ब्रेव ऐप लिया है, Brave browser, you can take that and okay कर देना है, बस सेटिंग्स को ओके ओके करके फिर आप उसमें रन अप कर सकते हो। तो देखो यहाँ पे C S S class I D selector ही लिया हुआ है, जो कोड मैंने वेबसाइट पे दिया हुआ है सेम वही कोड है, ठीक है। You can take from there also and you can run it the code, ठीक है। तो टाइप करके ही सीखो कोड, डायरेक्ट कॉपी पेस्ट मत करो, ठीक है, वो बुरी बात है। आप ऐसे करोगे तो you will have the consequences in your exams marks scoring, ठीक है स्टूडेंट्स। तो यही था मेरा अपडेट, एक वीडियो जो कि आप लोग को चाहिए था मोबाइल में कैसा रन करना है। तो मोबाइल का जो आ, मैंने बताया यहाँ पे, ये जो है sublime text editor है, इसको आप करोगे, सिंपल है, बस टाइप करने में आपको, जिसके पास कंप्यूटर नहीं है तो क्या कर सकते हैं, नहीं क्या, तो टाइप करने में दिक्कत होगा जिसको, तो they can access this code, ठीक है। बाकी के भी एस ओ पीज़ के कोड मिल जाएंगे, आप लोग ऐसा भी कर सकते हो, बट थोड़ा देखो आंखों को स्ट्रेन हो सकता है, बट अभी नहीं है किसी के पास कंप्यूटर्स तो क्या कर सकते हो, मोबाइल में आप लोग करो, ठीक है स्टूडेंट्स। तो कुछ डाउट्स रहेगा तो कमेंट करना मुझे कमेंट सेक्शन में, and definitely I will reply that. And channel को सब्सक्राइब कर लो ऐसी वीडियोस के लिए, एंड और कुछ भी डाउट्स रहेगा कमेंट करो, उसका रिगार्डिंग भी वीडियो मैं बना दूंगा related to IT subject, physics subject and all, ठीक है। Till then thank you, have a good day.